अरहर महादेव, नमस्कार, कल्यू पर्थन चरण में आपका स्वागत है, आसा करता हूँ, आप लोग भी बहुत अच्छे हूँ दुत्रों, आज हम इस विडियो में एक बिजोर उपाय दे रहाओं, इस उपाय से बुरे से बुरे वक्त वहूत जल्दी समाप्त हो जाते हैं, अच्छे दीन आना शुरू हो जाते हैं, धन आने के चारो दिसाएं खूल जाते हैं, सफलता है आपका कदम तुमेंगें, तो मित्रों सफलता एक ऐसा महान है, जो धन, संपती दिलाता है, अगर हर कारे में सफलता मिलता जाएं, तो फिर दीन में किसी बात की कमी नहीं रह जाएगा। तो सफलता महान है, तो मित्रों चलें उपाए के तरफ, आप उपाए को अच्छी तरह से समय, तो मित्रों सबसे पहले, आप अपने एरिया में चार रास्ता को धुण हैं, या तीन रास्ता धुण हैं, अगर तीन रास्ते, चार रास्ते नहीं हैं, तो आप अपने गाउं के बाहर, सुन सान जगा पर, बबुल का ब्रिक्ष देखें, टिपल का ब्रिक्ष देखें, परगत का ब्रिक्ष देखें, जो तो गाउं से बाहर हो, जहां आप आसानी से कर सकते हैं, वोई आपको ठोक टाक ना करें, इसके लिए सुन्सान जगह जरूरी होता है, और मित्रों, अमावस्या का दिन होगा, जब अंधेरी रात के अंतीम दिन आते हैं, उसी दिन को अमावस्या बोलते हैं, नौ बजे से बारह बजे रातरी के बीच में इस उपाय को कर लेना है मित्रों, अब उपाय को अच्छी तरह से समझा, तो मित्रों, अपने उम्र के हिसाब से, चाहें आपका उम्र जितना भी हो, पैंतीस हो, चालीस हो, पचास हो, पजपन हो, साथ हो, उम्र के हिसाब है, रूई को लेना है, जैसे आपका उम्र पैंतीस साल का है, तो पैंतीस गराम रूई लेना है मित्रों, यह आसानी से पुजापाट के दुकान पर मिल जाता है, पंसारी के दुकान पर भी मिल जाता ह लेकिन सबसे बढ़िया वाला आपको पूजापाद पंसारी के दुकान पर ही में, तो जितना उम्र है उसी हिसाब से रुई लेना है, यानि एक बर्स पर एक गरा, अगर पचास उम्र है तो पचास गरा, इस हिसाब से आपको लेना है, तो रुई भी देख लिए, और कपूर का टीकी मित्रों ये भी उम्र के हिसाब से ही लेना है तो ये भी अगर 35 बर्स का उम्र है तो 35 टीकी कपूल का ले लिए इसको लेना है उम्र के हिसाब और लकडी का कोईला मित्रों एक पीस एक थोटा सा लकडी का कोईला लेना है बस मित्रों इतना ही समागरी लेना है और एक मा की अब मित्रों आप सब समागरी को लेकर इन रास्ते या चार रास्ते या दो तिन जो भिरिक्ष बताया हूं वहां जाकर जहां भी आपको सुभ़ा है वहां जाकर रूई को ले लें कपूर को ले ले, कोईले को ले ले और अपने उपर से मित्रों उटा हाथ साथ बार उतारें साथ बार उतार कर पहले कपूर को नीचे रखें जमीन पर इसको अच्छी तरह सजांगे फिर उसके उपर कोईले को रखें फिर उसके उपर से रुई को रखें अब माकिस जलाकर नीचे कपूर में आग को जला जाए अब जब कपूर जलेगा तो कुईला में आग पकड़ लेगा और रूई जल जाए तो मित्रों यह रूई जलते ही आपके बूरे से बूरे समझ समाप तो हो जाएंगे अब आपके हाथों चारो दिशाओं से धन तेजी से आएंगे सफलता आपका कदम चुनेगा और मित्रों जब वहाँ से आप जलाकर चलेंगे तो तुछे मूड कर नहीं जखना और घर आकर अच्छी तरह से हाथ मूँ पाउँ धोकर आप सूज़े मित्रों इस उपाय को श्रीफ एक बार कर रहें आपके जीमन से हर एक प्रकार के वधायें मुसीबत अंकट सब दूर हो जाएंगे और खूल कर धनाएंगे अब आगे बहने से आपको कोई रोक नहीं पाएगा आपका जीमन बन जाएगा खुतहाँ तो मित्रों वीडियो के कमेंट बक्स में जाय सिरी राम जरूर लिखें तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद इस वीडियो में इतना ही और हमें दीजे इजाजात नमस्कार